परीक्षाओं का समय नज़दीक आ गया है और मैं सभी छात्रों को बधाई भी देता हूँ कि फाइनली कोरोना के बावजूद सरकार ने सारी व्यवस्थाएँ कर ली हैं। इस वर्ष आपको कोई शिकायत नहीं रहेगी कि मैं पेपर तो देना चाहता था लेकिन मुझे मौका नहीं मिला, या मैं जितने अंक चाहता था मुझे उतने अंकों का साथ नहीं मिला है, या फिर मुझे इस विषय में इतने अंक नहीं मिले हैं। ठीक है, तो इस तरह आपको ज़बरदस्त तैयारी करनी होगी। लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जो वह बच्चे वास्तव में टॉपर हुए हैं अपने विषय में या फिर अपने एरिया में या फिर स्टेट में, उनमें और आप में क्या फ़र्क है। यदि मैं सौ बच्चों की क्लास में पूछूँ कि कितने बच्चों को सौ में सौ प्रतिशत अंक चाहिए, तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी व्यक्ति मना कर देगा। सौ में सौ प्रतिशत बच्चों का हाथ ऊपर होगा और सभी बच्चे सिर्फ एक शब्द बोलेंगे कि मुझे परीक्षाओं में पहला स्थान चाहिए। अब पढ़ने की बात हो जाए कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो उस लेवल की पढ़ाई कर पा रहे हैं कि आपको सौ में सौ प्रतिशत अंक तक ले जा सकते हैं, निन्यानवे प्रतिशत तक ले जा सकते हैं, या फिर आपको नाइन्टी प्लस कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको उन लोगों को सुनना पड़ेगा, उन लोगों के बारे में जानना पड़ेगा जो लोग टॉपर हुए हैं। तो देखिए, एक लोकेश भारती जी हैं जिनसे चर्चा हुई है। ये नव भारत टाइम्स की रिपोर्ट है जिसके अंतर्गत मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ कि बारहवीं बोर्ड की परीक्षाएँ नज़दीक ऐसे में तैयारी करने का वक्त आ गया है। 2018 के जो सात टॉपर थे उनके बारे में बात करेंगे, जिन्होंने अंठानवे परसेंट मतलब नाइन्टी एट परसेंट से लेकर ninety nine point six percent तक अंक हासिल किया है। देखिए, ये अंक देखने में बड़े अच्छे लगते हैं, आपको भी लगता होगा कि मैं भी पूरे उत्तर प्रदेश का पहला स्थान पा जाऊं, लेकिन कैसे पा जाऊं? जब बात पढ़ने की आती है तो अच्छे अच्छे बच्चों के हाथ पैर फूल जाते हैं। टाइम टेबल तो डेली बनाते हैं, लेकिन वो टाइम टेबल डेली फेल होता है और वो बच्चे लास्ट में पेपरों का समय आ जाता है और वो जो सोचते हैं वो कभी जीवन में पूरा नहीं कर सकते हैं, यदि आपने पहले से तैयारी नहीं की तो। देखिए, इसमें इसकी रणनीति के लिए क्या विस्तार बनाया गया है। एक चीज़ बोली गई है कि बोर्ड की तैयारी लॉन्ग टर्म है शॉर्ट टर्म। तो ध्यान दीजिए कि तैयारी के लिए शॉर्ट टाइम जैसी कोई चीज़ नहीं होती। शॉर्ट टाइम का मतलब होता है, कई बच्चे कहते हैं अभी तो बहुत टाइम है, अभी तो चार महीने के समय है, लास्ट के दो महीने में पढ़ लेंगे, या फिर इस महीने नहीं अगले महीने से पढ़ाई करेंगे, या फिर आज का त्यौहार निकल जाए मैं कल से करता हूँ। तो ध्यान दीजिएगा कि शॉर्ट टाइम वाली कोई भी चीज़ पेपरों के लिए नहीं होती। आपको लगातार पढ़ाई करनी होगी। वो पढ़ाई में क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं? हर दिन की पढ़ाई। हर दिन की पढ़ाई का मतलब टाइम टेबल है, जो कि मैं बार बार बोलता हूँ। यह मुमकिन नहीं कि साल भर किसी ने कुछ भी पढ़ाई नहीं की है और दो महीने पढ़ाई करके 98 परसेंट मार्क्स पा जाए। यदि आप स्कूल में साल भर पढ़ाई करके 60 परसेंट नंबर लाते हैं तो दो महीने की रात दिन पढ़ाई से आप 80 या 90 परसेंट तक पहुँच सकते हैं। लेकिन अंठानवे परसेंट के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? सालों भर सालों भर पढ़ाई करना पड़ेगा। जैसे आप देखते होंगे एक नॉर्मल बच्चा पचास से साठ परसेंट तक तो ले ही आता है आज की डेट में। हाई स्कूल इतना ईजी हो गया है कि मुझे लगता है कि फ़ेल होना ही मुश्किल है। पास होने की तो मैं बात ही नहीं करता हूँ, लेकिन फ़ेल होना मुश्किल है आज की डेट में। यदि बच्चा अपना नाम लिखना जानता है, विद्यालय का नाम लिखना जानता है और हिंदी लिखना जानता है तो पास तो हो ही जाएगा, क्योंकि तीस तीस नंबर तो उसको विद्यालय से ही मिल जाने हैं। और थोड़ा बहुत भी मेहनत कर लेगा, हल्का फुल्का कॉपी में कुछ भी लिख के आ जाएगा तो दो चार दस नंबर तो उसको मिल ही जाने हैं। तो वहाँ से वो क्या करता है, कहीं ना कहीं पासिंग मार्क इकट्ठे कर लेता है। लेकिन सिर्फ पास होने की बात नहीं, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ अच्छे स्कोर की। यदि आप पचास से साठ परसेंट तक ले आते हैं, यदि आप थोड़ा बहुत परीक्षाओं के टाइम पे महीने दो महीने और पढ़ाई कर लेंगे तो पचास साठ परसेंट से आपका स्कोर बढ़ के अस्सी पचासी परसेंट तक चला जाएगा। लेकिन यदि आपको अंठानवे परसेंट नंबर लाने हैं, निन्यानवे परसेंट लाने हैं, तो ये आपका एक दो महीने की पढ़ाई से नहीं होगा। इसके लिए आपको पूरे साल का टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, जिन्होंने अब तक पढ़ाई नहीं की उनके लिए अभी भी एक महीने का समय है। इन एक महीने में कम से कम आप अपने स्कोर को दस से पंद्रह परसेंट तक और आराम से बढ़ा सकते हैं। देखिए इसमें क्या बोला गया, सोमवार की पढ़ाई को मंगलवार पर नहीं डाल सकते, क्योंकि मंगलवार की पढ़ाई भी उसमें अलग से जुड़ जाएगी और इसी तरह होमवर्क के पहाड़े बनते जाएंगे। तो इसमें क्या-क्या स्टेप दिए गए हैं, स्कूल और कोचिंग में कुछ भी पढ़ा दें, कितना भी पढ़ा दें और किसी को भी पढ़ा दें, यदि खुद से पढ़ाई नहीं करोगे तो कुछ नहीं हो सकता है। अच्छे मार्क्स के लिए सेल्फ स्टडी सबसे बेहतर है। दूसरा है स्मार्ट वर्क। ज़रूरी नहीं कि दूसरे को दिखाने के लिए अठारह से बीस घंटे पढ़ाई करें। कई बच्चे क्या होता है, लिए किताब बैठे रहते, मन लग नहीं रहा है। वही बात है इसमें, ज़रूरी नहीं कि दूसरे को दिखाने के लिए अठारह से बीस घंटे पढ़ाई करें। महीने में एक दो दिन आप अठारह घंटे पढ़ सकते हैं, हर दिन ऐसा मुमकिन नहीं होता है। ऐसे में आप जितना भी पढ़ें सही ढंग से पढ़ें। मतलब ये नहीं है कि आप अठारह घंटे पढ़ रहे हैं, किसी ने पूछा पढ़ाई का टाइम टेबल किया, आपने बता दिए चौबीस में से बीस घंटे पढ़ाई करते हैं, वो बीस घंटे आपके लिए बेकार हैं। लेकिन यदि आप छः घंटे भी पढ़ाई करते हैं और वो पढ़ाई आप टाइम टेबल के अनुसार कर रहे हैं और डेली कर रहे हैं तो वो आपके काम आने वाली है।
देखिए, पहले घंटे पहले बच्चे से जो इसका दिया गया है स्टेटमेंट, आयुष नाम का, इसने बताया कि मैंने पूरे साल, ये टॉपर बच्चे जिनके बारे में बात कर रहे हैं, यदि आपको भी कुछ बनना है तो आप इनसे कुछ सीख लीजिए और इसी हिसाब से पढ़ाई करिए। मैंने पूरे साल हर दिन आठ से दस घंटे पढ़ाई भी नहीं की। स्कूल के अलावा हर दिन दो घंटे पढ़ता था, लेकिन इन दो घंटों में दुनिया जहाँ से कट कर सिर्फ पढ़ाई करता था, मतलब दुनियादारी से कट कर, बिल्कुल मतलब मतलब ही नहीं रहता था दुनियादारी से। दरअसल लगातार पढ़ने के बहुत फ़ायदे हैं। बोर्ड से लगभग पैंतालीस दिन पहले मैंने अपनी रणनीति बदल दी। मैंने रिवीजन की जो प्लानिंग की थी उसमें तीस दिन तक मैंने छः घंटे पढ़ाई के लिए तय किए थे। मतलब परीक्षाओं के टाइम पे इस बच्चे ने छः घंटे प्रतिदिन पढ़ाई की थी तीस दिनों तक। बाकी पंद्रह दिनों के लिए मैंने कुछ भी निश्चित नहीं किया था। जब जो मन किया उसकी पढ़ाई कर ली। मैं अच्छी स्थिति में इसलिए था क्योंकि मैंने पूरे साल एक भी पढ़ एक भी पढ़ाई दूसरे दिन पर नहीं डाली। इसका मतलब ये कि आज का जो टाइम टेबल था उसे मैंने आज समाप्त किया, कल का कल समाप्त किया। इसके बाद और आगे बोला है कि जि, जिस दिन जितनी पढ़ाई निश्चित थी उसे तारीख बदलने से पहले मैंने ख़त्म कर दिया। मैंने आज का मतलब आज का जो टाइम टेबल था उसे मैंने आज की डेट में ही पूरा कर डाला। एक दूसरे व्यक्ति हैं विक्रमादित्य, जिन्होंने बताया कि मैंने बोर्ड का बहुत ज़्यादा स्ट्रेस कभी नहीं लिया। जब बोर्ड शुरू होने में कुछ ही दिन बचे थे तो कुछ टेंशन हुआ था, लेकिन लगातार पढ़ाई करते रहो तो परेशानी नहीं होती है। मैंने क्लास नोट्स पर यकीन किया, अपने करेंट्स पर ज़्यादा ध्यान दिया। मैंने भी शुरू से ही हर दिन दो से तीन घंटे पढ़ाई की, लेकिन रिवीजन में हमने खूब सारा टाइम दिया। ठीक है, इसके बाद में कुछ और बच्चे भी हैं। साइंस के स्कोर के लिए देखिए उन्होंने बताया है, सिद्धांत नाम के बच्चे जिसने बताया कि मुझे साइंस में हमेशा दिलचस्पी रही, बाकी सब्जेक्ट पर मेरा ध्यान जाता नहीं रहा। बारहवीं ही नहीं, मैंने ग्यारहवीं में भी लगातार सात घंटे पढ़ाई की। साइंस में करियर बनाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। अब आजकल के बच्चे क्या हैं, ग्यारहवीं को समझ लेते हैं जीरो, कि जो भी पढ़ाया जाएगा क्या करना है, ये तो बोर्ड परीक्षाओं में आना नहीं है, इसलिए याद भी नहीं करना है। ना तो हमें विद्यालय में पढ़ाई करना है, ना हमें कोचिंग में पढ़ाई करना है, ना हमें स्वयं से पढ़ाई करनी है, मतलब पढ़ाई करनी ही नहीं है। और कम से कम अस्सी परसेंट बच्चे तो ऐसे होते हैं ग्यारहवीं में किताबें ही परचेज नहीं करते हैं। मॉडल पेपर जब से चलने लगी तो उनके दिमाग में एक चीज़ घुस जाती है कि यही मॉडल पेपर ही हमारे कहीं ना कहीं विद्यालय में पास होने का सहारा है। जब बच्चे विस्तार से पढ़ाई नहीं करेंगे तो जीवन में आगे कैसे बढ़ सकते हैं। फिर क्या होता है, छोटी-छोटी परेशानियों को लेकर वो लोग दुखी हो जाते हैं और परीक्षाओं में अच्छे अंक पाने से वंचित रह जाते हैं। तो इसने बताया कि मैंने ग्यारहवीं में भी सात घंटे लगातार पढ़ाई की। साइंस में करियर बनाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। जब बोर्ड पेपर में दो महीने के वक्त बचा था तो पढ़ने का समय दो से तीन घंटे हमने और बढ़ा दिए थे। उत्कर्ष नाम के एक बच्चे हैं जिसने बताया कि साइंस वालों को ज़्यादा पढ़ना पड़ता है, मैं तो शुरुआत से सात से आठ घंटे पढ़ता था, लेकिन जब बोर्ड परीक्षाएँ नज़दीक आ गई तो मैंने टाइम बढ़ा दिया और इसे कितना कर दिया, बारह से चौदह घंटे तक पढ़ाई कर दी। क्षितिज इन्होंने बताया कि मैंने नवीं से ही, कक्षा नौ से ही, कक्षा नौ के बच्चों को तो कुछ कहिए नहीं आज की डेट में यूपी बोर्ड में ख़ास तौर से, बाकी को तो मैं नहीं बता सकता हूँ, यूपी बोर्ड में ख़ास तौर से बच्चों की मानसिकता ऐसी बनी है कि एक से आठ तक तो कोई फेल करने वाला पैदा ही नहीं हुआ है, हम पास ही हो जाएंगे, इसलिए पढ़ के ही क्या करना है। ना बच्चों के पास कॉपियों का पता, ना बच्चों के पास किताबों का पता। साल में यदि सौ बच्चों का एडमिशन है किसी विद्यालय में, तो अगर पचास बच्चे पहुंच गए तो ये बहुत बड़ी बात होती है। और उन पचास बच्चों में भी यदि दस बच्चों का काम पूरा हुआ तो ये और भी बहुत बड़ी बात हो गई। मतलब कक्षा नौ तो ये लगता है कि उन्हें अध्यापक की जिम्मेदारी है कि वो पास करके ही देंगे। और अध्यापक भी नौ में फेल फेल भी नहीं करते हैं क्योंकि प्राइवेट स्कूल है। गवर्नमेंट की तो बात अलग है, लेकिन प्राइवेट में तो अध्यापक भी पास करके आगे बढ़ा देते हैं कि चलो आगे चलो। तो बच्चों को ध्यान देना चाहिए कि यदि हमें जीवन में आगे बढ़ना है तो हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हर क्लास का ज्ञान हमें होना चाहिए, क्योंकि हर क्लास का ज्ञान अगली कक्षाओं में काम आने वाला है। तो देखिए इसमें दिया गया है बारहवीं तो स्कूल कोचिंग के अलावा सेल्फ स्टडी में भी अहम था। अनुष्का और शिवानी, ये भी अब देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन कुछ खास ध्यान देना है आपको। ये कुछ मूल मंत्र दिए गए हैं जो आपको ध्यान देना है। Exam हॉल में यदि आप बैठने वाले हैं तो क्या क्या चीज़ें ध्यान देंगे। पेपर जल्दी में करो, जल्दबाजी में नहीं। इसका मतलब ये कि पेपर आपको करना है, समय से पहले समाप्त करना है, लेकिन जल्दीबाजी में पेपर को आपको बिगाड़ना नहीं। मतलब सीधा है कि हाल में पेपर जल्दी लिखकर ख़त्म करें, ऐसे में गलतियां नहीं करनी है। पंद्रह मिनट सवाल पढ़ने के लिए दिए जाते हैं, उनका उपयोग जरूर करें। इससे पहले हल करना है और इसके बाद में निर्धारण कर क्वेश्चन पेपर पर नंबरिंग भी कर सकते हैं। इसमें इसमें अगला पॉइंट है, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपने किस सवाल को पहले बनाया और किसे बाद में। हाँ, कोशिश ज़रूर करें कि एक सेक्शन के सारे सवाल एक साथ ही हल करें। अब बच्चे क्या करते हैं, पहले का दूसरा कर दिया, फिर इसका तीसरे का चौथा करते हैं, फिर इसके बाद सातवें का दूसरा करते हैं। इस तरह पूरे क्वेश्चन पेपर को ऊट पटांग ढंग से लिख देते हैं। और कोशिश तो यहाँ तक करते हैं कई बच्चे कि एक प्रश्न के उत्तर हम तीन बार लिख दें। अब कॉपी चेक करने वाला इतना बेवकूफ़ तो नहीं है कि आपके एक प्रश्न को तीन बार चेक करेगा और तीनों बार आपके आंसर दे देगा, आंसर के नंबर दे देगा। ऐसा होता नहीं है, लेकिन वो अपनी समझदारी में ऐसी मूर्खता भरी चीज़ें कर देते हैं और कहीं ना कहीं एग्जामिनर समझ जाता है कि हमें चीट कर रहा है और ऐसी कंडीशन में वो आपको अच्छे नंबर ना देकर बुरे नंबर ही देता है। तो ध्यान दीजिएगा, ऐसी हरकत आपको बिल्कुल नहीं करनी है। कोशिश करिए कि जिस प्रश्न को आप कर रहे हैं उस प्रश्न के ए बी सी जितने भी पार्ट हैं उन प्रश्नों को आप एक बार में ही समाप्त करें। हो सकता है आपको दूसरा प्रश्न आता हो, दूसरे के तीनों पार्ट आते हों, लेकिन तीसरा ना आता हो तो आप तीसरा छोड़कर चौथा कर सकते हैं। लेकिन प्रश्नों के इतने खंड ना करिए कि चेक करने वाले को भी समस्या पड़े। तो ये आपको ध्यान रख देना, देना है।
इस अगला है, हाथ में क्वेश्चन पेपर हो तो जवाब के बारे में पहले दिमाग में विजुअल रूप से सोच लीजिए। यदि आप प्रश्न पढ़ रहे हैं तो कोशिश करिए कि वो प्रश्न का उत्तर आपके दिमाग में है या नहीं है। अगर है तो तुरंत लिखना शुरुआत करिए। हर बड़े सवाल को हल करने से पहले दो मिनट का वक्त लगा सकते हैं। कोई भी बड़ा प्रश्न है उसके पहले आप थोड़ा सा सोचिए, समझिए कि क्या ये निष्कर्ष तक हम पहुँच सकते हैं और फिर आप उसको हल करिए। रिवीजन के लिए टाइम ज़रूर लीजिए। यह रिवीजन हर सवाल के बाद भी कर सकते हैं। रिवीजन का मतलब है कि आपने एक प्रश्न का उत्तर दिया, मैं स्पेशल मैथ की बात करता हूँ, एक प्रश्न का उत्तर दिया और इसके बाद में आप उसे चेक करिए, क्योंकि मैं देखता हूँ, मैं जब बच्चों का अनसोल्ड करवाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि किसी भी प्रश्न को वो लोग कंपटीशन के तौर पे हल करते हैं, मतलब इतनी जल्दी हल कर देते हैं कि जिस प्रश्न को सात नंबर मिलने वाले हैं उस प्रश्न को दो नंबर का ही बना देते हैं, इतना शॉर्ट में हल कर देते हैं। और हल भी करते हैं तो गलत, कहीं कैलकुलेशन गलत, कहीं नंबरिंग गलत। तो ध्यान दीजिएगा, प्रश्न जब आपका समाप्त होता है तो आप चाहे एक मिनट का समय दें, लेकिन उसको एक बार दोबारा रिव्यू ज़रूर करें कि यहाँ पर हमने कोई नंबरिंग मिस्टेक तो नहीं कर दी, प्लस माइनस में जोड़ घटाने में गुणा भाग में कोई मिस्टेक तो नहीं कर दी, कोई ऐसा शब्द तो नहीं रख दिया जो यहाँ पर नहीं होना चाहिए, या फिर कोई ऐसा सूत्र या कोई ऐसी लाइन तो नहीं छूट गई है जो हमें लिख देनी चाहिए। यदि आप हर प्रश्न को रिव्यू कर लेंगे तो आपके पास लास्ट में रिव्यू के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से दो, दो मिनट, चार मिनट, दस मिनट में पूरा पेपर चेक कर सकते हैं। क्योंकि कई बार बच्चा कहता है कि हम पूरा पेपर हल करके आए हैं और सही हल कर रहे हैं, और घर में आके जब मिलान करता है तो बस क्या बोलता है कि वो तो एक की जगह दो लिख गया, दो की जगह पाँच लिख गया, मैंने ध्यान नहीं दिया। ये ध्यान आपका आखिरी ध्यान होगा, क्योंकि यदि आप आपने बोर्ड परीक्षा में गलतियाँ की तो ये तो आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे या तो फिर आप बहुत बुरा स्कोर करेंगे। तो अच्छे की तो उम्मीद नहीं, क्योंकि आप गलती करके आए हैं तो बुरा ही होने वाला है। तो ऐसा ना करिएगा, आप ये गलतियाँ बिल्कुल नहीं करनी हैं। अगला है, रिवीजन के लिए टाइम ज़रूर लें। यह रिवीजन हर सवाल के बाद हो सकता है या फिर पूरा पेपर लिखने के बाद भी हो सकता है। इससे छोटी छोटी गलतियाँ जिससे नंबर कम हो जाते हैं वो दूर हो जाएंगी। आयुष ने बताया कि उन्होंने रिवीजन नहीं किया होता तो पंचानवे परसेंट से भी कम हो जाते, मतलब इस बच्चे के पंचानवे परसेंट नंबर आए थे। अगला पॉइंट इसने बताया कि साइंस या मैथ पेपर में तो रिवीजन बेहतर बेहद ज़रूरी है। कई बार जवाब में आप यूनिट लिखना छोड़ देते हैं। यूनिट का मतलब मात्रक। आपने उत्तर सही लिखा बनाया है, उत्तर सही निकल के आया, लेकिन आपने मात्रक नहीं लिखा, ऐसी कंडीशन में आपके नंबर कट सकते हैं। इससे जवाब सही होने पर भी अंक कट जाते हैं। साइंस, मैथ या अकाउंट्स के पेपर लिख रहे हो तो दूसरे पेज पर जाते समय कुछ खास बातों का ध्यान रखें। कई बार सवाल हल करते हुए एक पेज से दूसरे पेज में जाकर हम कई स्टेप ही मिस कर देते हैं। ऐसे में हमेशा पिछले पेज पर जाकर देखें कि आपने कोई स्टेप मिस तो नहीं किया है। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे साइंस मैथ में आप लोग एक ही प्रश्न को दो पेज में करने वाले हैं तो उसमें स्टेपों को ध्यान दीजिएगा।
जैसे समीकरण एक, समीकरण दो, या फिर एक समीकरण को दूसरे से गुणा करने पर, भाग करने पर, ये जो भी जैसा हो तो इस स्टेप को ध्यान दीजिएगा, लैंग्वेज का ध्यान दीजिएगा। दूसरा, लैंग्वेज ह्यूमैनिटी के पेपर में हेडिंग ज़रूर दें। लैंग्वेज के जो पेपर हैं जितने भी, जैसे हिंदी हो गई आपकी, आपकी इंग्लिश हो गई, तो ऐसे पेपरों में हेडिंग ज़रूर देनी है और हेडिंग को कैपिटल लेटर में भी आपको लिखना है। उन्हें अंडरलाइन कर देंगे तो बहुत बेहतर रहेगा। जल्दी लिखने के चक्कर में लिखावट बिगड़ जाए तो परेशान ना हो, ये ज़रूर ध्यान दें कि आपने जो लिखा है वो जांचने वाला पढ़ सकता हो। कई बार बच्चे, ये तो बात शुरुआत से समझाई जाती है कि लेख का आपके परीक्षाओं में विशेष महत्व होता है। यदि आपका लेख बेहतर है तो आपके परीक्षाओं में बहुत अच्छे अंक आएंगे, लेकिन यदि लेख बुरा है तो आपके बुरे अंक आएंगे। लेकिन कई बार बच्चे इससे घबरा जाते हैं और लेख बनाने के चक्कर में पेपर छूट जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कि लेख अगर आपका बहुत बेहतर नहीं भी है, अब आपने साल भर अगर नहीं तैयार किया और नहीं सुधार किया तो अब क्या सुधार करेंगे। अगर अब मैं बात करूं, अगर लेख आपका बहुत अच्छा नहीं है तो भी आप ऐसा लिखें जिसे आप पढ़ सकें और एग्जामिनर पढ़ सकें। बच्चे बहुत समझदार होते हैं। कई बच्चे तो कहते हैं इंग्लिश को ऐसा लिख दो कि वो सामने वाला पढ़ ही ना पाए। उसका मतलब ये होता है कि अगर मैं गलत भी लिख दूंगा, सामने वाला पढ़ नहीं पाएगा, तो हमें कुछ ना कुछ नंबर तो मिल जाएंगे। तो इस चक्कर में न रहिएगा, क्योंकि यदि सामने वाले ने पढ़ा नहीं या पढ़ नहीं पाया तो वो पूरी भड़ास आपके पेपर कॉपी में ही निकाल देगा और उठा के उस नंबर, उस प्रश्न पे जीरो अंक भी दे सकता है। ठीक है, तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करना है। आपको अपनी लैंग्वेज को साफ़ सुथरा और स्पष्ट लिखना है। यदि आपकी राइटिंग बहुत बेहतर नहीं है तो इतना अच्छा लिखना है कि कम से कम सामने वाला व्यक्ति पढ़ सके और आपके प्रश्नों को समझ के आपको अंक दे सके। आपको उत्तर में भी जो अहम शब्द या पॉइंट लगते हैं उन्हें पेंसिल से अंडरलाइन कर दें। रफ वक्त हमेशा लास्ट पेज में करें। रफ वर्क आज व्यक्ति क्या करता है, हर एक पेज छोड़कर रफ कार्य कर लेता है। ये तरीका बहुत ही गलत है। मैथ और साइंस में विशेषकर बच्चे क्या करते हैं, हर बाएं पेज में रफ कर लेंगे और हर दाएं पेज में फेयर कर लेंगे। ये तरीका बहुत ही गलत और बिल्कुल गलत है। तो ध्यान दीजिएगा, रफ वर्क हमेशा लास्ट पेज पर करें। कोशिश करें कि लास्ट का पेज आप रफ वर्क के लिए यूज करें, बाकी कॉपी को आप फेयर में यूज कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें हम लोग आज चर्चा कर रहे हैं। आप लोग वीडियो लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ये आपका एक माइलस्टोन हो सकता है। ये वीडियो आपके लिए हो सकता है कि आपकी आंखें इस वीडियो के माध्यम से खुलें और आप परीक्षाओं में अच्छा स्कोर कर सकें। हाँ, जो बच्चे बेहतर कर पाएँ या आपको यदि लगता है कि इससे आपको कुछ मिला तो आप एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आप एक अपना कमेंट भी दे सकते हैं कि आपने इससे क्या सीखा और क्या आपके लिए ज़रूरी था।
और शेयर ज़रूर करिएगा। देखिए, क्या बोर्ड परीक्षा में मोबाइल बाधा है? तो ज़्यादातर ज़्यादातर टॉपर्स का कहना कि ऐसा नहीं है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं मोबाइल से स्कोर बिगड़ जाता है, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। लेकिन मोबाइल आपकी पढ़ाई में बाधा बन रहा हो तो उसे दूर कर देना चाहिए, क्योंकि आज की डेट में सोशल मीडिया इतना एक्टिव है कि आपको पढ़ने नहीं दे देगा। हो सकता है रात में बारह बजे भी आपके पास व्हाट्सएप में हाई आ जाए और सामने वाले से आप बात करना चालू कर दें। तो यदि आप सिर्फ पढ़ाई के लिए यूज़ कर रहे हैं तो ये बेहतर है, लेकिन यदि आप अन्य कामों के लिए यूज कर रहे हैं या टाइम पास के लिए कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत बड़ी बाधा बन सकता है। कुछ टॉपर्स का कहना है कि तैयारी के दौरान उनका मोबाइल से बिल्कुल भी सरोकार नहीं था, मतलब मोबाइल को उन्होंने बिल्कुल यूज नहीं किया था। कुछ ने कहा कि मोबाइल का यूज उन्होंने पढ़ाई के लिए किया, ना कि सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने के लिए, मतलब उन्हें किसी भी प्रकार से कोई मतलब नहीं था। इसमें से सिर्फ एक टॉपर का ही कुछ हद तक सोशल मीडिया पर एक्टिव थे। टॉपर्स का कहना है कि पेरेंट्स से ज़्यादा खुद का फैसला होना चाहिए कि मोबाइल का उपयोग हमें करना है कि नहीं करना है। आपके तो घर वाले भी मना करते हैं कि बेटा मोबाइल का यूज ना करो, इसके बाद भी आप उनसे झूठ बोलते हो और मोबाइल लेकर पढ़ाई के बहाने, और इसके बाद में आप दुनियादारी के कामों में लग जाते हो, पढ़ाई आपकी छूट जाती है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगला, खेल के पिच पर पढ़ाई की बात मुमकिन है। और अगला है देखिए, क्या पढ़ाई के दौरान पे म्यूजिक सुन सकते हैं? तो ये ये चीज़ें कुछ लोगों के साथ हाँ होती है, कुछ लोगों के साथ ना होती है। यदि आपको लगता है कि मेरा डिस्टर्बेंस हो रहा है तो आप म्यूजिक बिल्कुल ना सुने। यदि आपको लगता है कि डिस्टर्बेंस नहीं हो रहा है तो आप म्यूजिक सुन सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें और भी हैं जिन पे हम चर्चाएँ करेंगे। पढ़ाई से कितनी देर पर ब्रेक लें, इसके लिए कोई निश्चित अवधि नहीं है। दो घंटे बाद भी ब्रेक ले सकते हैं। लगातार पढ़ाई अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो घंटे दो घंटे बाद में ब्रेक लेकर आप पढ़ाई करें। थोड़ा बहुत ब्रेक लेने से आपका मूड रिफ्रेश हो जाएगा और आपकी पढ़ाई में मन लगा रहेगा। अगला है, बोर्ड परीक्षाओं के अंतिम दौर में खाना पीना कैसा हो? तो अंतिम दौर में ध्यान दीजिएगा, जंक फूड बिल्कुल ना खाएं। ये कहीं ना कहीं बीमारी के घर होते हैं और आपका तबीयत बिगाड़ सकते हैं, जिससे आपका पढ़ाई में नुकसान हो सकता है। बोर्ड परीक्षाओं में क्या है टेस्ट पेपर्स का रोल? तो टेस्ट पेपर्स या जिसे आप मॉडल पेपर्स कहते हैं, इनका बेहद रोल होता है। आपने साल भर कितना पढ़ाई की कोई मायने नहीं रखता है, लेकिन आपने लास्ट टाइम पे यदि पाँच से छः वर्षों के पेपर हल कर लिए और आपने जो मॉडल पेपर जो नई परीक्षा पैटर्न पर आधारित हैं, यदि आपने उनको हल कर लिया तो आप परीक्षाओं में बहुत अच्छे अंक अर्जित करने वाले हैं। और आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि हमारे चैनल के माध्यम से कक्षा दसवीं और बारहवीं के सभी अनसोल्डों को दिया जा रहा है, वो बिल्कुल निःशुल्क और वो भी सॉल्व। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर अपनी कक्षा के अनुसार लिंक को क्लिक करके आप अपने अनसोल्ड प्राप्त कर सकते हैं और हर विषय की बेहतर तैयारी कर सकते हैं।
ग्रुप स्टडी से कोई फ़ायदा होता है? तो सभी टॉपर्स ने ग्रुप स्टडी को नकार दिया है। ग्रुप स्टडी का मतलब है कि आपने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जिसमें से दस लोग जुड़े हुए हैं। अब ये दस लोग एक दूसरे के सवाल भेजते रहते हैं, कहीं ना कहीं हमारा दिमाग डिस्ट्रेस होता है और उसमें से हम लोगों की पढ़ाई में बाधा उत्पन्न होती है। तो ग्रुप स्टडी को अभी कुछ समय के लिए आप दूर रखिए। लेकिन सुपर मंत्र क्या है कि अगर कोई ग्रुप में आपके साथ पढ़ना चाहता है, ठीक है, तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें आपके लिए ठीक नहीं है। अब इसमें अगला बोला गया दोस्तों का चुनाव भी करें, तो ये बहुत सी सारी चीज़ें हैं जो आपको ध्यान है कि हमें अच्छे दोस्तों का चुनाव करना चाहिए, अच्छे लोगों के साथ रहना चाहिए, हमेशा अपने से होशियार बच्चों के साथ बैठना चाहिए, हमेशा अपने शिक्षक से जुड़ी हुई बातें हमें अपने से होशियार बच्चे के साथ करनी चाहिए। सब चीज़ें आपको ध्यान देना है। तो एक महीने में, दो महीने में तैयारी कैसे करें? अब जैसे आपके महीने डेढ़ महीने के समय बचा है, तो सबसे पहले आप बेसिक में प्रॉब्लम है, यदि आपको बेसिक चीज़ें तैयार हैं तो उन्हें दूर करें। इसके लिए class teacher, tuition teacher, coaching senior, इनसे मदद ले सकते हैं। दूसरा है किसी क्लास, किसी से क्लास में नोट्स ले लें। इससे फ्रेंड्स के अलावा क्लास टीचर भी आपकी मदद कर सकता है। नोट्स का मतलब है कि आपकी जो भी लिखी हुई कॉपियाँ हैं उन्हें भी आप लेकर तैयारी कर सकते हैं। हर दिन पढ़ाई करें, अब तक नहीं किया कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अब हर दिन पढ़ाई करें और उसका रिवीजन भी करना है। आखिरी के 10 से 15 दिनों में टेस्ट पेपर को भी सॉल्व करना है। टेस्ट पेपर मैंने आपको बताया कि जितना अनसोल्ड और मॉडल पेपर हैं उनको भी आपको हल करना है। जैसे जैसे तैयारी बढ़ेगी आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और आपके अच्छे नंबर आएंगे। क्या प्री बोर्ड के सवाल टफ होने चाहिए? तो इसके विषय में क्या बोला गया है, टॉपर्स ने कहा है कि सच है, प्री बोर्ड के सवाल काफ़ी टफ पूछे जाते हैं। इसके पीछे वजह यही है कि आपको आप पैटर्न मालूम हो जाए किस तरह के सवाल आ सकते हैं, ठीक है। और कुछ सूत्र हैं जो मैं आप, आपको बताता हूँ अच्छे नंबरों के लिए। हर दिन पढ़ाई और खुद पे भरोसा, ये बहुत बड़ा सूत्र है। यदि आप हर दिन पढ़ाई करते हैं और खुद पे भरोसा रखते हैं तो आपको नो डाउट बहुत अच्छे नंबर आएंगे। टीचर्स का सम्मान करें। कई बच्चे तो थोड़ा सा पढ़ लेते हैं तो उन्हें लगता है कि मेरा अध्यापक तो फिर अज्ञान ही है, उसे क्या ज्ञान है। क्या नहीं, कई बार बच्चे बोल ही देते हैं कि सर आपको तो कुछ नहीं आता, आपसे ज़्यादा जानकारी हमें। देखिए गुरु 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 ही रहेगा, तो इसलिए पूरा ज्ञान तो आपको वो कभी दे ही नहीं सकता, ये तो पक्की बात है। लेकिन हमेशा यदि हम अपने से बड़ों को रिस्पेक्ट करते हैं, अपने गुरुओं को सम्मान करते हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमारे हमारे लिए भी बेहतर है और कहीं ना कहीं हमारे स्वभाव को भी दिखाता है। टेस्ट पेपर को सॉल्व करना, जितने भी टेस्ट पेपर हैं उनको सॉल्व करिए। एग्जाम हॉल में टेंशन फ्री रहिए, एग्जाम हॉल में रिवीजन जरूर करिए आप हल करने के बाद में। प्रैक्टिकल की तैयारी भी आपको अपने हिसाब से करनी है, आपके विद्यालय में अध्यापक बता देगा। आपका स्वभाव आपको टॉपर बना सकता है। स्वभाव में इस पर क्षितिजा ने एक कहानी सुनाई है कि जब वो कोचिंग करते तो उनके साथ दूसरा लड़का भी था। कोचिंग में टेस्ट के दौरान उसकी रैंकिंग आल इंडिया लेवल पर पंद्रह से साठ के बीच रहती थी। ज़्यादातर टीचर्स और स्टूडेंट को लगता था कि आईआईटी में उस लड़के की रैंकिंग सौ के अंदर आएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दरअसल उसे घमंड हो गया था कि वह पढ़ने में बैच के दूसरे बच्चों से बहुत तेज़ है। उसकी बातों से भी ऐसा महसूस होता था।
ठीक है, तो वो उसकी रैंकिंग कहाँ गई, तीन हज़ार के भी पार हो जाएगी। ध्यान दीजिएगा, आपको एटीट्यूड बिल्कुल नहीं रखना है। हमारे एक कॉमर्स के स्टूडेंट है जो जिन्होंने अंठानवे दशमलव दो प्रतिशत रैंक हासिल की है। ठीक है, एक विक्रमादित्य त्यागी है, अंठानवे दशमलव छः प्रतिशत उन्होंने मेरिट बनाई है सीबीएसई बोर्ड में। एक सिद्धांत पांडा है जिन्होंने बारहवीं में अंठानवे दशमलव चार परसेंट बनाई है। क्षितिज आनंद है जिन्होंने निन्यानवे दशमलव चार परसेंट बनाई है। उत्कर्ष प्रकाश है जिन्होंने अंठानवे परसेंट बनाई है। अनुष्का चंद्रा है जिन्होंने निन्यानवे दशमलव छः बनाई है। शिवानी गोस्वामी है जिन्होंने अंठानवे दशमलव आठ बनाई। तो ऐसे महान बच्चों की कहानी आपने सुनी और इनके बारे में आपने जाना भी, तो मुझे जानकर बहुत खुशी होगी कि आज आपने इनसे बहुत कुछ सीखा होगा और इन सब चीज़ों को आप अपने आने वाले परीक्षाओं में इम्प्लीमेंट करेंगे और कहीं ना कहीं आप अच्छे अंक अर्जित करेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो का हम समाप्त करते हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा एक बार ज़रूर बताएं, क्योंकि हमें आपका इंतज़ार ज़रूर रहेगा। धन्यवाद।